ये दोस्तों welcome है आपका फैंटेसी एक्सपर्ट न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। सेंट किट्स और Nevis Patriots versus Trinbago Knight Riders के बीच में जो मैच है उसको हम लोग कवर करने जा रहे हैं। अगर आप लोग मेरी वीडियो वेमेंस सीपीएल से रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं तो मैं आपको हमेशा टीम बनाना बताता हूं कि कैसे आप लोग टीम जो है अपनी बिल्ड कर सकते हैं। लास्ट मैच जो अपना था गयाना वाला है ना, ए बी एफ वर्सेस गयाना, यानी एंटीगा बारबुडा और फाल्कन्स वाला, इसमें मैंने आपको टीम बना के बताई थी। मैंने जो सजेशंस दिए थे, जिन लोगों ने फॉलो किया होगा उन्होंने इमाद वसीम को कैप्टन भी किया होगा और टीम भी मेरी तरह ही बनाई होगी जिसमें टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स को छोड़ा होगा, ठीक है। बट अनफॉर्चुनेटली हुआ क्या, शमार जोसेफ नहीं चले, मोहम्मद आमिर नहीं चले। चलो आमिर को तो हम रखते ही भी सही, लेकिन शमार जोसेफ के ऊपर तो हम लोग रिस्क ले सकते थे। इनको अवॉइड करके हम लोग एक एक्स्ट्रा बैटर हम लोग विकेट कीपर सेक्शन से ऐड कर सकते थे, ठीक है। बाकी टीम हमारी बहुत परफेक्ट टीम थी और सी वी सी जस्ट रोटेट करने थे, उसमें कैप्टन हो जाते हैं हमारे इमाद वसीम और वाइस कैप्टन हम लोग यहाँ पर मोती को कर सकते थे, ठीक है। तो हमारी ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बन जाता। देखो एक ही टीम में बना के बताता हूँ और एक भी इतनी परफेक्ट बनाने की कोशिश करता हूँ कि आपको हंड्रेड परसेंट, और ये कब बन पाती है जब आप लोग पूरा एनालिसिस फॉलो करते हैं, स्टेट्स मिलाते हैं, मैचअप्स को मैच करते हैं, प्लस पिच की कंडीशंस को समझते हैं, तभी ऐसी परफेक्ट टीम्स जो है वो बन सकती है। आइए मैं चलिए बात करता हूँ सबसे पहले इस मैच के बारे में। आपको एक चीज़ तो पता ही होगी, TKR जो है ना सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल, सबसे ज़्यादा तो नहीं कहूँगा लेकिन सक्सेसफुल फ्रेंचाइज है, जो कि फोर टाइम्स तो है वो चैंपियन रह चुकी है, ठीक है। प्लस लास्ट टाइम की जो क्या है वो रनर अप है, है ना। और प्लस और इसके बारे में क्या ज़्यादा बताऊँ मैं आपको, फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा चीज़ें बताता हूँ। लास्ट मैच में भी गिवे हमने रखा ही था, मैंने पूछा था कि होप के कितने फैंटेसी पॉइंट्स होने वाले हैं और विकेट्स कितने आने हैं मोटी के, तो सिक्सटी सेवन पॉइंट्स दिए थे होप ने और फोर विकेट्स लिए थे मोटी ने। कोई भी करेक्ट प्रिडिक्ट नहीं कर पाया था, लेकिन उससे पहले जो दो लोगों ने प्रिडिक्ट किए थे सही लास्ट वाली वीडियो में, उनको five hundred five hundred cash मैंने दे दिया है। भरोसा नहीं है ना, दिखाता हूँ। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, ठीक है, फैंटेसी एक्सपर्ट न्यूज़ आप सभी को पता ही होगा, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। At the rate fantasy expert news search करके eight three five eight member है। अब मुझे पता है काफ़ी लोग मेरी टीम्स फॉलो नहीं भी करते होंगे क्योंकि विन लॉस चलता रहता है ना, क्योंकि जब तक आपको पिच समझ नहीं आएगी तब तक आप लोग अच्छी टीम्स नहीं क्रिएट कर पाएंगे। यहाँ पर मैंने आपको ये तो जैसे मैंने टीम उठ के सुबह आपको दिया था शेपर्ड, और वही चीज़ मैंने किया था। मैंने क्या किया था, यहाँ पर बिलिंग्स को एड कर दिया था, जस्ट एक ये चीज़ किया था, बाकी चीज़ें मैंने सब कुछ सेम जो है वो रखी थी। और मैं आपको ट्रेडिंग का भी लगातार बता ही रहा हूँ, मैंने आपको पहले ही बता दिया था कितनी बजे ये बताया था, कल रात को आठ बजे आठ छियालीस पे ही कह दिया था कि नौ पे भी आप लोग कर लीजिए, यानी गयाना अमेजोन फेवर है और इसको सिक्स पॉइंट फाइव पे भी आप लोग ले सकते हैं। काफ़ी लोगों ने लिया हो भी होगा और मैंने भी लिया था और मैंने विन भी किया था सिक्स पॉइंट फाइव पे। और लास्ट जो वीडियो का गिवे थे वो मैंने यहाँ पर बताए थे कि मैं आपको जो दो विनर थे, ये अजहर वाला नेम और अभिषेक सिंह वाले दोनों थे। दोनों भाई वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा अपने यूज़र को कि भैया जो गिवे भी करते हैं ना वो जेन्युइन होते हैं, ठीक है। आ, मैं यहाँ से सीधा बढ़ता हूँ अपना टेलीग्राम चैनल पे आपको जोड़ने के लिए ये यूज़र नेम सर्च कर लीजिएगा, at the rate fantasy expert news. Electricity नहीं है जिसकी वजह से मैं पूरा फेस कैम वाली वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ, बाकी यहाँ पर मेरा फेस आपको दिख जाता। रूल मैं आपको इमर्जिंग का बता ही चुका हूँ, एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है।
85 matches Warner Park Basseterre Saint Kitts में हो चुके हैं। चेजिंग टीम को अगेन यहाँ पर एडवांटेज है ही है। पेस वर्सेस स्पिन की बात करते हैं तो 82 विकेट्स में निकाले हैं पेसर्स ने और स्पिनर्स को मिले हैं 43 विकेट्स। अगर हम लोग 2023 को कंपेयर करते हैं 2022 से, तो 2023 में स्कोर्स बने थे, 2020 में 2022 में स्कोर्स नहीं बने थे। ये भी मैं आपके लिए बना के लेके आया हूँ सब कुछ शीट। एक्सप्लेन मैं आपको करूँगा यहाँ से थोड़ा सा, क्योंकि मुझे इसमें बनाना पड़ता है तो एक्सेल वगैरह थोड़ा सही से नहीं प्रेजेंट हो पाता है इसमें। लेकिन फिर भी जो चीज़ आपको ध्यान देनी है ये देखिए, कहाँ से कहाँ तक ध्यान देनी वो भी ये देखता हूँ। देखो CPL 2023 के मैचेस यहाँ से हैं और फिर यहाँ से जो है CPL 2022 के मैचेस हैं, ठीक है। एक चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है, आपको किन कॉलम पे नज़र रखना है, प्लस एक तो ये पेसर वाला, ठीक है, और ये स्पिनर वाला, इस पर ज़्यादा ध्यान रखना। इनिंग है ये फर्स्ट, ठीक है। क्या हो रहा है कि स्कोर्स बन रहे हैं, टू वन टेन बना, वन सेवेंटी एट बना, वन नाइन्टी सिक्स सेवन बना, one sixty seven, one ninety seven, फिर यहाँ पे लास्ट जो बना वन फिफ्टी सिक्स। तो वन फिफ्टी सिक्स लास्ट सीजन का सबसे लोवेस्ट टोटल था बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम का। और विकेट्स भी बहुत ज़्यादा नहीं गिरे थे, छः सात पाँच, छः सात पाँच के आसपास अराउंड जो है विकेट गिर रहे थे। पेसर्स को ठीक ठाक मदद मिल रही थी, स्पिनर्स को भी फर्स्ट इनिंग में ठीक ठाक मदद मिल रही थी। जैसे ही से, और उससे पहले वाला आप लोग देखेंगे, नोटिस करेंगे तो क्या हुआ है, यहाँ से यहाँ तक CPL 2020 में स्कोर नहीं बन रहे थे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके की विकेट है ना ये, आगे मैं पिच के फोटो बताऊंगा और भी क्लियरली एक्सप्लेन करूंगा। चेज़ करने वाली टीम आ रही थी तो वो चेज़ कर रही थी, यहाँ पे एक दो मैच को छोड़ दें तो यहाँ पर चेजिंग भी इजी हो रहा था। तो ऐसा नहीं है कि स्कोर नहीं बनते, इस पर स्कोर बन सकते हैं। प्लस स्पिनर्स जो है वो सेकंड इनिंग में स्पिनर्स आते हैं तो वो बहुत ज़्यादा विकेट्स भी यहाँ पर नहीं ले पाते हैं। तो मैं आपको ये चीज़ें बताना चाह रहा हूँ। यहाँ पे देखिए फर्स्ट और सेकंड इनिंग का कॉम्बिनेशन कि जो भी कुछ हो रहा है ना, खेल खेल जिसको कहते हैं, वो फर्स्ट इनिंग के अंदर हो रहा है। सेकंड इनिंग में चेजिंग टीम को थोड़ा एडवांटेज है तो वहाँ पर विकेट जो है वो थोड़े कम गिर रहे हैं। ये लास्ट टेन मैचेस का एनालिसिस है जो इस वेन्यू पे हुआ है। मैं पेस फर्स्ट इनिंग और सेकंड इनिंग का भी आपको बता देता हूँ। एक चीज़ जो मैंने एक्सप्लेन की हुई है ना, ये ब्लैक सोइल विकेट रहती है जहाँ पर क्या होता है कि बॉल थोड़ा सा डाउन रहता है, ये स्टंप से, तो यानी ज़्यादा बाउंस इस विकेट पे होता नहीं है। तो स्पिनर्स जनरली यहाँ पर क्या हो जाते हैं, डोमिनेट कर जाते थे। प्लस यहाँ पर क्या होता है, ब्लैक सोइल विकेट की क्या नेचर रहता है कि जैसे जैसे गेम प्रोग्रेस होता है, इनके जो क्रैक्स वगैरह रहते हैं ना, वो बहुत जल्दी इनमें आ जाते हैं। तो उसकी वजह से क्या हो जाता है, यहाँ पर स्पिनर्स जो है वो डोमिनेट करने लग जाते हैं। तो स्पिनर्स को एडवांटेज ज़्यादा रहेगा यहाँ पे, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। और मैं तो कहूँगा लाइव Pitch report हमेशा देखेंगे तो बेटर रहेगा, वो आपको ज़्यादा हेल्प करने वाली है। वैसे पेस का देखिए 48 विकेट्स फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में 34 और स्पिनर्स को 18 और 25। तो कहीं ना कहीं स्पिनर गेम में आते हैं, वो सेकंड इनिंग में आते हैं क्योंकि क्रैक्स थोड़े से बढ़ जाते हैं, खुल जाते हैं जिनको कहते हैं, तो वहाँ पर स्पिनर डोमिनेट करते हैं। बाकी ओवरऑल आपको पेसर्स और स्पेशली जो मीडियम पेस से डालते हैं ज़्यादा, जिसके पास में पेस नहीं है, वेरिएशन वाले बॉलर जो है ना वो यहाँ पर ज़्यादा सक्सेस रहेंगे। ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, यहाँ पे पिच आपको फोटो दिखाऊंगा ना तो उससे क्लियर होगा, ठीक है। ये लोड ले ले एक बार, यहाँ से मैं जूम करता हूँ।
तो ये देखिए कुछ इस तरीके से ये वेन्यू रहता है। यहाँ पर Basseterre जो बे है यानी खाड़ी जिसको बोलते हैं, एक पार्ट है समुद्र का, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। इस तरीके से ये वेन्यू है, ये लास्ट सीजन का है, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। देखो जो चीज़ मैंने एक्सप्लेन की ना वो यहाँ पर आपको दिख रही होगी क्लियरली, जो चीज़ें बता रहा हूँ वो यहाँ पर है। देखो ये कौन सी दिख रही है, ब्लैक सॉइल विकेट है ना, दिख रही है क्लियरली। प्लस इसके पास में एक और विकेट है, जनरली ये दो विकेट ही यूज़ होती है। इस पर आपको थोड़ी सी ग्रीनिश टोन भी मिलेगा, है तो ब्लैक सॉइल विकेट लेकिन ग्रीनिश टोन भी मिलेगा। और यहाँ पर क्या होता है, पेसर्स अच्छा कर जाते हैं। अब देखना है आपको कौन सी विकेट यूज़ हो रही है, ये वाली विकेट यूज़ हो रही है या ये वाली। ये थोड़ी ड्रायर साइड पर रहेगी तो स्पिनर्स यहाँ पर ज़्यादा डोमिनेट करेंगे, लेकिन ये वाली विकेट रहेगी तो यहाँ पर हो सकता है इनिशियल मोमेंट मिले और ग्रास की विकेट से थोड़ा सा अच्छे से पकड़ बनी रहती है यहाँ पे, तो यहाँ पर आपको थोड़े से बैटर्स जो है वो डोमिनेट करते हुए नजर आ सकते हैं। ठीक है, ये आपको चीज़ें ध्यान रखनी है। ये पिच के फोटो मैंने आपको बता दिया लास्ट सीजन के, ठीक है, ये भी आप लोग देख लीजिए। दो ही मेनली पिचेज यूज़ होती है। अब न्यूज़ की बात करते हैं। तबरेज़ शम्सी, ये तो मैं आपको लास्ट वीडियो में बता चुका हूँ, सिकंदर रजा नहीं खेलने वाले, प्लस टिम डेविड भी अवेलेबल नहीं उनके प्लेस पे। USA wicket keeper batter Henry Gous, जो कि वैसे तो है तो साउथ अफ्रीका के डोमेस्टिक क्रिकेट वहीं से खेला है इन्होंने, लेकिन अब यूएसए के लिए खेलते हैं, तो वो जुड़ चुके हैं टीम के अंदर। हेड टू हेड के नंबर्स मैटर नहीं करते वैसे TKR ने डोमिनेट किया अगेंस्ट द सेंट किट्स, और इस वेन्यू पे भी डोमिनेट किया है किसने, TKR की टीम ने। रियल इलेवन पे जरूर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ पर आपको ट्रेडिंग मिलता है जो आपको दूसरी फैंटेसी ऐप्स पे नहीं मिलेगा। और मेरा रेफर कोड यूज़ कर लीजिएगा फैंटेसी हंड्रेड, ताकि मेरे को बेनिफिट हो जाएगा, कुछ कमीशन आपका मिल जाता है अगर आप लोग ज्वाइन करते हैं तो। ठीक है, तो फैंटेसी हंड्रेड कोड यूज़ करके आप लोग रजिस्टर कर लीजिएगा। कमीशन भी काफ़ी कम है, पंद्रह परसेंट है, जो कि मैं आपको बता ही चुका हूँ। मैं टीम न्यू ये इसकी तरफ बढ़ता हूँ ना, प्लेइंग इलेवन की तरफ। तो प्लेइंग इलेवन में कोई चेंजेस होना नहीं चाहिए। अब इस मैच में आप लोग क्या कर सकते हैं, क्योंकि ये प्लेइंग इलेवन आप लोग नोटिस कर लीजिए एक बार, यही प्लेइंग इलेवन रहने वाली, इमर्जिंग प्लेयर रियान जोन इसमें रह सकते हैं। इनके लिए डेथ में और पावर प्ले में कौन बॉलिंग कर रहा है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो एनरिक नोकिया है, डोमिनिक ड्रेक्स लास्ट मैच में शायद फैंटेसी पॉइंट दिए थे 46 के अराउंड, और रियान जोन, तो ये अनएक्सपीरियंस बॉलर है, ठीक है, थोड़ा स्लिंगी सा एक्शन है रियान जोन का। डोमिनिक ड्रेक्स डेथ फेज में बॉलिंग कर रहे हैं तो उस कंडीशन में थोड़े हमें एडवांटेज दे सकते हैं। प्लस काइले मैट्स क्यों इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, क्योंकि पावर प्ले में एक से दो ओवर कंफर्म ही डालते ही डालते हैं, तो वहाँ वो ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो एनरिक नोकिया प्लस काइले मैट्स, ये दो हमारी टीम के डिफॉल्ट पार्ट होने चाहिए। ड्रेक्स को लेना या नहीं लेना है वो डिपेंड करेगा टॉस के ऊपर कि बैटिंग फर्स्ट कर रही है टीम सेंट किट्स या बॉलिंग फर्स्ट। अगर बैटिंग फर्स्ट कर रही है टीम सेंट किट्स तो आप लोग क्या कर सकते हैं, वो सेंट किट्स पहले बैट कर रही तो आप लोग अवॉइड कर सकते हैं। सेंट किट्स बॉल फर्स्ट कर रही तो आप लोग अपनी टीम में ड्रेक्स को ऐड कर सकते हैं। ठीक है, पहला पॉइंट यहाँ पे नोटिस कर लेना है आपको। प्लस आपके सामने गिवे का क्वेश्चन मैं आपके रखने जा रहा हूँ, काइले मैट्स इस मैच में कितने फैंटेसी पॉइंट्स आपको देने वाले हैं ये आपको बताना है। ठीक है, कितने फैंटेसी पॉइंट्स देने वाला है ये आपको बताना है। आगे एक और क्वेश्चन आएगा जिसके दोनों ही सही आंसर होंगे उसको विनर अमाउंट जो है मैं दे दूंगा।
जेसन रॉय इनके लिए ओपन करेंगे TKR के लिए, बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं दिखते हैं विद द बैट और कुछ खास परफॉर्मेंस रिसेंट के टूर्नामेंट में अच्छा नहीं रहा है। एंड्री गोस वर्ल्ड कप के अंदर बहुत अच्छे लग रहे थे, लेकिन जैसे ही बड़े अपोजिशन आए और इनका बैट जो है वो फ्लॉप हुआ, यानी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए। उसके बाद में निकोलस पूरन है, कैसी कार्टी है, किरण पोलार्ड है, Andre Russell, Sunil Narine, Dwayne Bravo, depth है इनके पास में अच्छी खासी। बॉलिंग यूनिट तो मैं कहूँगा कि बहुत अच्छा क्लास है इनके पास में, ऑल इंटरनेशनल प्लेयर्स काफ़ी अच्छे हैं, तो ये टीम डोमिनेट करेगी इस टूर्नामेंट के अंदर भी। अगर यहाँ पर कुछ चेंजेस अगर टीम करती है तो डेफिनेटली ये डोमिनेट करेगी, ठीक है। और मुझे ये लग रहा है कि ये टीम जो है वो इमर्जिंग प्लेयर का जो रूल है ना, शुरुआत उनको पाँच मैचेस खिलाने, तो मुझे नहीं लगता कि ये स्टार्टिंग में यूज़ करेगी, प्रोबेबली ये यही प्लेइंग इलेवन के साथ में खेलना चाहेगी, बाद में इमर्जिंग प्लेयर ये ऐड कर सकती हैं, ठीक है। बाकी वो तो मैं प्लेइंग इलेवन आएगा तो क्लियर हो जाएगा। इसमें से जो चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ, नंबर वन चीज़ें, अगर टीम TKR चेज़ कर रही होगी तो, तो हमारे लिए टॉप ऑर्डर जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। अदरवाइज़ हम लोग कहाँ से स्टार्ट करेंगे, अपनी बैटिंग लाइनअप निकोलस पूरन से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद में उसके बाद में हम लोग आंद्रे रसल, सुनील नारायण के साथ में जाएंगे, फिर यहाँ से लिटिल, अकल हुसैन, ये दोनों हमारी टीम के। तो ये पांच प्लेयर ऐसे होंगे जिनको हमें अवॉइड नहीं करना है, ये हमारी टीम के पार्ट रहेंगे। अब एक जो फाइनल प्लेयर का रोटेशन रहेगा TKR की तरफ से, या तो रॉय एंड्री गोस में से कोई एक रहेगा या फिर वो हमारे प्लेयर होंगे कायरन पोलार्ड, ठीक है। ये तीन ही प्लेयर मेनली रहेंगे जिनको आपको रोटेशन करना है अपनी फैंटेसी टीम में। मैं मार्क करके बता रहा हूँ, मैं रॉय को ज़्यादा कंसीडर नहीं करता हूँ कि mostly with the bat flop ही जाते हैं और अगेंस्ट द स्पिन इनके आंकड़े अच्छे नहीं हैं। तो ये तीन प्लेयर है जिनको आप लोग रोटेट करना है। कैसी कार्टी मैं ज़्यादा प्रीफर नहीं करूँगा। तो कैरन पोलार्ड जो कि हो सकता है कि बॉलिंग डाल जाए, चांसेस कम है, लेकिन अगर बाई चांस डाल गए तो थोड़े रिस्की हो जाएंगे। तो कैरन पोलार्ड, रॉय और एंड्री गोस, इन तीनों में से एक सिलेक्शन आपका रहेगा और यही डिसाइड करेंगे कि आप लोग ग्रैंड लीग में रैंक लगा रहे हैं या नहीं लगा रहे हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। आ, इनके लिए पावर प्ले डेथ में कौन करेगा, अकील हुसैन जो कि लेफ्ट आर्म स्पिनर है और सामने जो मैचअप्स हैं वो ज़रूर फॉलो करेगी टीम्स, तो कहीं ना कहीं अकील हुसैन आपको पावर प्ले में मिलेंगे, क्योंकि जो आंद्रे फ्लेचर है वो बहुत ज़्यादा जो कहते हैं लेफ्ट आर्म स्पिन के अगेंस्ट में फंसते हैं। लास्ट मैच में भी आपने शायद देखा होगा तो इमाद वसीम के अगेंस्ट में शायद वो फंसे थे, है ना, जो पहला मैच था, तो वही अगेन हमें देखने को यहाँ पर मिल सकता है। तो सुनील नारायण, अकील हुसैन दोनों इंपॉर्टेंट है, प्लस आंद्रे रसल, ये तीनों इंपॉर्टेंट है, प्लस चौथा जो है जॉश लिटिल। लिटिल का भी कुछ इसी तरीके से रहता है कि ये इनको मिलता है तो विकेट्स काफ़ी मिलते हैं और नहीं मिलते तो ये एक विकेट पे ही संतुष्ट रहते हैं। तो जनरली आप लोग क्या कर सकते हैं, लिटिल को एक दो टीम में तो ज़रूर ट्राई करना, लेकिन अकील हुसैन, एंड्रे रसल और सुनील नारायण, ये तीन तो प्लेयर मस्ट होंगे, इनको अवॉइड नहीं करना है, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा किस तरीके से टीम में आपको बनाना सिखा रहा हूँ। हेड टू हेड में कुछ स्कोर्स किया है तो यहाँ पर देखो काफ़ी 83 मैचेस हो चुके हैं CPL के, तो आपको मिलेगा भी है, प्लस हेड टू हेड में काफ़ी सारे प्लेयर्स खेल चुके हैं दोनों साइड, तो ओल्ड कह सकते हैं फ्रेंचाइज है, तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे स्कोर ज़्यादा। तो हेड टू हेड पे ज़्यादा डिपेंडेंसी आपको दिखानी नहीं है। हेड टू हेड में काले मैट्स के आंकड़े थोड़े से अच्छे नहीं हैं। वहीं वेन्यू पे भी सॉरी हेड टू हेड में विकेट्स लिए ड्वेन ब्रावो, सुनील नारायण, अली खान, इन्होंने विकेट्स निकाले हैं। मैं इनकी बात नहीं करता, मैं वेन्यू पे बात करता हूँ। वेन्यू पे कौन अच्छा कर रहा है, देखो इमिल लेविस है, सामने TKR के बहुत क्वालिटी स्पिनर है, तो हो सकता है ये भी स्ट्रगल कर जाए, ऑफ ब्रेक के अगेंस्ट भी थोड़ा स्ट्रगल रहता है। आगे मैं प्लेयर मैचअप्स में बताऊंगा, प्लस लेफ्ट आर्म स्पिन के अगेंस्ट में जो मैचअप्स हैं एंड्रे फ्लेचर के, अब इनके पास में क्या एक एडवांटेज मिल जाता है कि ये विकेट कीपिंग कर रहे हैं, तो वो एक एडवांटेज मिल जाएगा। तो लेविस और एंड्रे फ्लेचर में से एक चॉइस हमारा रहेगा। फिर रसेल हमारी टीम के पार्ट रहेंगे, निकोलस पूरन को हम अवॉइड नहीं कर सकते हैं, हो सकता है हम सी वी सी ना दें लेकिन अवॉइड भी नहीं करेंगे, ठीक है। करंट फॉर्म बहुत अच्छी है इनकी, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में भी अच्छा खेला है। Sherfane Rutherford lower the order आकर स्कोर कर जाता है ये बंदा, ध्यान रखिएगा, स्पेशली CPL में तो ओवर भी ये डाल सकता है। उसके बाद में मार्क दयाल, डेवन ब्रावो, बाकी कोई ज़्यादा खास ऑप्शन नहीं है, आ, किसी ने विद द बैट परफॉर्म नहीं किया इस वेन्यू पे भी। ये और भी प्लेयर्स हैं। Sunil Narine as a bowler ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन रहता है CPL के अंदर स्पेशली, तो बॉलर समझ के ही आप लोग सीवीसी कर रहे हैं इस मैच में, ये ध्यान रखिएगा। अगर आप लोग एज अ बैटर बैटिंग की उम्मीद कर रहे हैं कि बैटिंग से बैकअप दे देंगे तो वो यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। वेन्यू के ऊपर ड्वेन ब्रावो, सुनील नारायण, जो मैं आपको एक चीज़ मैंने स्टार्ट वीडियो में शायद एक्सप्लेन किया नहीं किया, मैं आपको बता रहा था कि यहाँ पर राइट आर्म मीडियम पेस जो होते हैं ना, यानी कुल मिला के मीडियम पेसर रहते हैं जिनके पास में गति नहीं होती, जो one thirty one thirty five के अराउंड बॉल डालते हैं, वो प्लेयर्स यहाँ पर अच्छे हो सकते हैं वेरिएशन वाले में। उसमें दो नाम आपको देखने को मिलेंगे, पहला है यहाँ से ड्वेन ब्रावो, ठीक है, सेकंड आपको मिलेगा ऑडिन स्मिथ। अब ऑडिन स्मिथ थोड़ा सा इंजर्ड फील कर रहे थे लास्ट मैच में, तो दो प्लेयर ऐसे हैं जो कि आपको मेगा कॉन्टेस्ट में ध्यान रखना है। ड्वेन ब्रावो, मैं ये समझ रहा हूँ कि इनको जाएंगे भी जाएंगे तो thirty five to forty percent लोग ही लेने वाले हैं, ठीक है। लेकिन ये ऐसा बॉलर है ना, सी मैं क्या ज़्यादा बताऊँ, सी एस के के लिए आपने इनको देखा है, सी एस के में कितने ही बड़े बड़े बॉलर्स होते थे, लेकिन धोनी जो है ना इनको यूज़ करते थे डेथ में, ठीक है। जैसे डेविड वीजे का यूज़ होता है ना, वो भी ज़्यादा तेज़ बॉलिंग डालते हैं, वैसे ही ड्वेन ब्रावो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तो इनको भी हम लोग रोटेट करेंगे, ठीक है। बाकी चीज़ें आपके सामने हैं। तभी शामसी इन्होंने विकेट्स निकाले, नारायण ने विकेट्स निकाले इस वेन्यू के ऊपर। प्लेयर मैचअप्स की बात करते हैं, Jason Roy against the spin बहुत ज़्यादा अच्छे आंकड़े नहीं है, तो मैं अवॉइड करना चाहूँगा। सुनील नारायण को पिक करना पड़ेगा क्योंकि लेफ्टीज़ काफ़ी हैं सेंट किट्स में। पूरन अंडे रसल ये भी पार्ट में रहेंगे, रखना चाहिए। कायरन पोलार्ड, मार्क दयाल, अगर कायरन पोलार्ड अगर six as a six bowler option में रहते हैं या फिर एज अ सेवन्थ बॉलर रहते हैं, सिक्स बॉलर तक होंगे तब तो हम अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। सेवन्थ बॉलिंग ऑप्शन हुए तो फिर हम लोग अवॉइड ही करने वाले हैं। तो किरण पोलार्ड वैसे ये भी अगेंस्ट द स्पिन आपको पता है चहल ने कितनी बार फंसाए हैं, लेग ब्रेक बॉलिंग के अगेंस्ट में तो बहुत ज़्यादा ये फंसते ही हैं। बाकी पेसर्स की तो अच्छी खासी पिटाई होती है, तो एक थोड़ा सा थ्रेट हो सकता है तभी शामसी का, लेकिन अच्छा खेलेंगे, रख सकते हैं, एक्सपीरियंस प्लेयर है, फील्डिंग के पॉइंट्स काफ़ी दिलाएंगे, कैचेस वगैरह बाउंड्रीज में काफ़ी लेते हैं, तो वो एक एडवांटेज इनके साथ में है, प्लस बॉलिंग भी कर सकते हैं। तो किरण पोलार्ड रोटेशन वाले प्लेयर हैं, रॉय के गोस और किरण पोलार्ड में से कोई एक। मार्क दयाल अगर खेलते हैं तो देख सकते हैं, अगर खेलेंगे तो कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि लेफ्टीज़ काफ़ी हैं अपोजिशन में। आंड्रे रसल और सॉरी एंड्रे फ्लेचर और Evin Lewis against the pace ठीक ठाक खेले हैं, लेकिन अगेंस्ट द स्पिन दोनों ही टीम, दोनों ही प्लेयर्स के आंकड़े ज़्यादा अच्छे नहीं रहे हैं। तो ऑफ ब्रेक एक तो है जो लेफ्ट आर्म स्पिन के अगेंस्ट में, जिसमें अकील हुसैन ने इनको डिसमिस किया है, प्लस यहाँ से सुनील नारायण ने इविल नेविस को डिसमिस किया है। तो कहीं ना कहीं अकील हुसैन जो है वो इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा अपोजिशन साइड से, और सुनील नारायण भी। रिले रूसो और ट्रिस्टन स्टब्स में होते हैं क्योंकि स्पिन को बहुत अच्छा ये भी नहीं खेलते, लेकिन एक प्लेयर जो है ना साउथ अफ्रीका का, ये स्पिन को बहुत अच्छे से प्ले करता है, ठीक है। तो एक ट्रिस्टन स्टब्स इंपॉर्टेंट है, प्लस ये जो प्लेयर है वो हिट और मिस टाइप का प्लेयर है, चलेगा तो बहुत अच्छे है क्योंकि एलपीएल में देखा आपने सेंचुरीज भी इन्होंने लगाई, तो ये हिट और मिस टाइप वाला का प्लेयर है, इसको रखना या नहीं रखना आगे हम लोग वीडियो में डिस्कस करेंगे। रदरफोर्ड कैलेमेट्स में से मेयर्स को पिक करना पड़ेगा। ऑडिन स्मिथ अगर बॉलिंग करेंगे, फिट होते हैं फुल्ली तो ही, अदरवाइज एज अ बैटर ही ज़्यादा कंसिडर हमें करना पड़ेगा। बाकी ये कुछ डेटा है जिसके बारे में हम लोग ज़्यादा नहीं देखेंगे, आप लोग चाहें तो देख सकते हैं किसी का डेटा। लाइक कैसी कर्टी है 25 का इनका एवरेज है। सीएल्स जो कि ठीक ठाक विकेट लेते हैं, टेरेंस हेंड्स जो कि बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं है, नाथन एडवर्ड जो कि एक इमर्जिंग प्लेयर है, अगर ये लाइनर्स में दिखते हैं तो इनके आंकड़े भी देख लीजिए, ठीक ठाक कॉन्ट्रीब्यूशन करते हैं, कोई ज़्यादा खास नहीं है इनका भी। आ, एक तो ये हो गए, एक और प्लेयर है यहाँ से मैं आपको बता देता हूँ, शकीरा पेरिस, ठीक है, ये भी है, ये अच्छे बैटर है। लिस्टे क्रिकेट में इन्होंने थर्टी के एवरेज से सिक्सटी वन स्कोर किया। ये इमर्जिंग प्लेयर है इनकी टीम के, दो इमर्जिंग प्लेयर है। एक जो बॉलर है जो कि लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट डालता है, अगर ये टीम इनको रखेगी तो फिर हो सकता है कि मुझे नहीं लगता रखना चाहिए इनको, क्योंकि लेफ्ट आर्म मीडियम इनके पास में ऑलरेडी लिटिल है। यहाँ से ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए और भी ज़्यादा क्लियरली विजिबल है कि किसका फॉर्म कैसा चल रहा है, मैंने सब कुछ रीड किया हुआ है। अब ज़्यादा टाइम मैं आपका वेस्ट नहीं करता हूँ, आपको जो सेकंड क्वेश्चन है वो जल्दी से मैं पूछ ही लेता हूँ कि ट्रिस्टन स्टब्स जो है वो इस मैच में, मैंने पहले क्वेश्चन पूछ लिया आपको, इस मैच के अंदर ट्रिस्टन स्टब्स के जो है आप लोग कितने फैंटेसी पॉइंट्स मिलने वाले हैं, सेकंड क्वेश्चन हमारा ये रहने वाला है। तो दोनों प्लेयर्स का मैंने पूछ लिया है, ये जो भी सही आंसर रहेगा उसको मैं अमाउंट दे दूंगा, अपने टेलीग्राम चैनल पे अनाउंस कर दूंगा। सेफ पिक्स में यही होते हैं, Andre Russell, Sunil and C V C आप लोग कर सकते हैं। अगर बैट फर्स्ट करी टीम तो निकोलस पूरन को आप लोग वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। और ग्रैंड लीग में तो यही बेटर ऑप्शन होंगे, इन्हीं के साथ में आप लोग सी वी सी कर सकते हैं। अब मैं चलता हूँ सीधा टीम फॉर्मेशंस की तरफ कैसे बन रही है। तो टीम में आ, ऐसे ना दिखा के आपको थोड़ा सा इस तरीके से दिखाता हूँ ताकि आपको ज़्यादा दिक्कत ना हो टीम्स देखने में, क्योंकि फिर ओरिएंटेशन चेंज करना पड़ेगा क्या महीने फिर उसका। यहाँ से क्लोज़ किया इसको और टीम की तरफ बढ़ते हैं। टीम मैंने एक टीम तो बना के रखा है ऑलरेडी अपना कॉम्बिनेशन, जिसमें कुछ इस तरीके से मैंने ये टीम बनाया है। देखो सेफर साइड जाने के लिए मैंने सुनील नारायण को कैप्टन किया है, उसके पीछे क्लियर कट रीज़न जो है वो भी मैं एक्सप्लेन करता हूँ, क्योंकि सामने कम से कम तीन लेफ्टी बैटर तो मिल ही रहे हैं आपको।
ठीक है, लेफ्ट हैंडेड बैटर, तो उसके हिसाब से ये देखते देखते हैं तो फिर इनको कैप्टनसी दे सकते हैं, ठीक है। और सेकंड इनिंग में तो मस्ट हो जाते हैं, सेकंड इनिंग में वाइस कैप्टन कैप्टन आपके लिए मस्ट हो जाएंगे, इनको करना ही चाहिए। फिर स्टब्स, बिकॉज ये क्या है कि स्पिन को बहुत अच्छे से प्ले करते हैं, तो वो इसके चलते मैं इनको अपनी टीम में इंक्लूड करूँगा। निकोलस पूरन विकेट कीपिंग करेंगे, इसलिए इनको अपनी टीम में रखना है। अगर गोस भी विकेट कीपिंग करें तो भी निकोलस पूरन को रखना ही पड़ेगा। आंद्रे फ्लेचर क्योंकि विकेट कीपिंग से बैकअप दिला रहे हैं, इसलिए मैं इविन लेविस के साथ में न जाके एंड्रे फ्लेचर को अपनी टीम में रख रहा हूँ। ऑडिन स्मिथ का देखूंगा, इनके प्लेस पे हो सकता है मैं चेंज कर जाऊँ, ठीक है। एक चीज़ ये नोटिस कीजिएगा, अगर एज अ प्रॉपर बैटर खेल रहे हैं तो, क्योंकि इंजर्ड हुए थे लास्ट मैच के अंदर, यानी इंजरी थी इनको। एंडिक नोकिया, बाकी लिटिल, तबरेज़ शामसी, अकील हुसैन, ये हमारी टीम के पार्ट रहेंगे। तो ये कुछ इस तरीके से मेरा टीम का कॉम्बिनेशन है। हो सकता है at the end last moment पे मैं ये कर दूँ कि कैप्टन एंड्रे रसल को कर दूँ और वाइस कैप्टन सुनील नारायण के साथ में चला जाऊँ, या फिर वाइस कैप्टन पूरन के साथ में, ये हो सकता है। ये कंडीशन डिपेंड करेगी कि टी के आर बैट फर्स्ट करी या बैट सेकंड। बैट फर्स्ट करेगी तो मेरी टीम के अंदर आपको ए रसल जो है वो एज ए कैप्टन मिल जाएंगे, ठीक है। बैट सेकंड करेगी तो फिर मैं सोचूंगा कि पूरन या नारायण में से किसके साथ में मेरे को करना चाहिए। तो फिलहाल एक टीम तो ये बन रहा है। सेकंड क्लोन करके इन केस अगर ज़्यादा मूवमेंट नहीं रही तो फिर लिटिल थोड़े से रिस्की सिलेक्शन बन जाते हैं, तो उस केस में आप लोग किसके साथ में जा सकते हैं, आप चाहें तो नेट को प्रीफर कर सकते हैं क्योंकि ज़्यादा लेफ्टी बैटर नहीं मिलेंगे इस अपोजिशन वाली टीम में, तो नेट एक अच्छे डिफरेंशियल चॉइस हो सकते हैं। जस्ट सिलेक्शन जो है इनका वो 7.92 है, बढ़ के भी कितना जाएगा ये 12% 15%, इससे ज़्यादा नहीं जाने वाला। तो एक सबसे बड़े डिफरेंशियल चॉइस एशमिड नेट और यहाँ से ड्वेन ब्रावो, ठीक है, ड्वेन ब्रावो या डोमिनिक ड्रेक्स जो कि डेथ में आ रहे हैं, चलो इनको रखते हैं, ड्वेन ब्रावो को अवॉइड करते हैं। तो ये मेरा एक टीम का कॉम्बिनेशन और बन रहा है जिसमें मैंने डोमिनिक ड्रेक्स को इंक्लूड किया है और कंसीडर किया है इनको। ऑडिन स्मिथ बॉलिंग नहीं करेंगे तो रिस्की हो जाएंगे, तो इस कंडीशन में ऑडिन स्मिथ को थोड़ा सा ड्रॉप करके मैं क्या कर रहा हूँ, रॉय या इविन लेविस में से, रॉय इविन लेविस या जीरो हीरो वाले प्लेयर के ऊपर रिस्क लेते हैं थोड़ा, रीलर रूसो को इंक्लूड कर रहा हूँ, ठीक है, अगेंस्ट द स्पिन, ठीक है। देखते हैं किस तरीके से क्या परफॉर्म कर पाते हैं। आप चाहें तो इविन लेविस को अपनी टीम में रख सकते हैं, मैं रूसो को ले रहा हूँ। लास्ट मैच में जीरो किया था, इस मैच में हीरो बनने का चांस है। तो ये मेरी टीम का कॉम्बिनेशन है। अगेन सी वी सी के बारे में बात करते हैं तो यही मैं रखने वाला हूँ, बस इसमें क्या कर देता हूँ, रसल के साथ मैं एज ए कैप्टन अपनी टीम में कर देता हूँ और वाइस कैप्टन में मैं काइल मैर्स के साथ में जा रहा हूँ। तो ये मेरा कॉम्बिनेशन है दो, ठीक है। बाकी टॉस होगा तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी, Pitch report आएगी तो और भी चीज़ें क्लियर हो जाएगी कि भैया हमें दो बैटर रखने हैं या फिर हमें एक ही बैटर रखना है, ये सब डिपेंड करेगा Pitch report के ऊपर। तो टेलीग्राम से जुड़िएगा, वहाँ पर आपको Pitch report भी मिल जाएगी। काफ़ी लंबी वीडियो है लेकिन एक्सप्लेनेशन मैंने अपना प्रॉपर दिया है। होपफुली आप लोग क्विज़ में भी पार्टिसिपेट करेंगे और इस मैच में भी अच्छी रैंकिंग्स लगाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.